नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। और आज जो मैंने आपको जो बताया था anm वाली जो वैकेंसी के बारे में, उसके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, ऑनलाइन फॉर्म, उसकी ये पूरी पीडीएफ आ गई है। तो मैं इसके बारे में आपको पूरी एक एक जानकारी दे सकता हूँ कि कौन-कौन इसको फॉर्म को फिल कर सकता है। ठीक है, सबसे पहले तो अभी जो anm की जो ये वैकेंसी आई है, जिन्होंने दो साल की जो ट्रेनिंग कर दी करी है और जिनके पास ट्रेनिंग का डिप्लोमा है, वो ये anm का फॉर्म आज से फिल कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद आपको क्या करना है, आपकी जो, जो ट्वेल्थ बेस जो anm है वो आपकी अगले महीने आएगी, है ना, उसकी एग्ज़ाम चल रही है, है ना। जो ट्वेल्थ बेस anm है उसकी एग्ज़ाम जो है वो कब आएगी, वो आएगी आपकी जनवरी में, जनवरी में आएगी और फरवरी में एग्ज़ाम है। उसकी आपको डेली क्लासें मिल रही हैं, उसकी डेली आपकी तैयारी चल रही है। इसमें आपका जीके और science आता है, उसका पूरा मैं बाद में बताऊंगा। जो अभी anm आई है इसके बारे में मैं आपको पूरा बता देता हूँ। ये राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश लोक सेवा और परिवार कल्याण विभाग मध्य प्रदेश शासन द्वारा नियम पुस्तिका आ गई है anm के चयन के लिए। ऑनलाइन लिखित टेस्ट होगा, कब होगा पूरी जानकारी इसके इसमें। चलिए, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, इसकी पीडीएफ जो होगी मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, या आपको मैं बता दूंगा कैसे डाउनलोड करनी है, या होगा तो अगर मेरे इस पे पीडीएफ बन जाएगी तो मैं आपको इसकी प्रोवाइड करा दूँ। आप मुझे इसी नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, कोई भी पूछना है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं nine seven five three seven four double nine eight six पर। ठीक है, ये जो अभी anm के फॉर्म स्टार्ट हुए हैं इसकी ये पीडीएफ आई है। इस पीडीएफ में आपको क्या-क्या है कि इसमें है आपके बारह सौ पद, ठीक है, संविदा रिक्त पदों के लिए उम्मीदवारों से भरे जाने वाले पद हैं, इसमें ये सब पद हैं जो बारह सौ पद हैं। उसके बाद यहाँ पर देख लेते हैं निःशक्त के लिए महिला शौचालय बहत्तर पद रिक्तियों में, इसमें कुछ भी नहीं, यहाँ से आपकी स्टार्ट हो गई है। आवेदन ऑनलाइन जमा करने की शुरुआत सोलह ग्यारह आज से स्टार्ट हो चुके हैं। आपका फॉर्म इस वेबसाइट पे जाना, आपको इस वेबसाइट पे जाना है, आपको इस वेबसाइट पर जाके आपको ये पूरा पीडीएफ मिल जाएगा। मैं बता दूंगा कैसे डाउनलोड करना है, है ना, पहले पूरा ये पीडीएफ एक बार देख लो। उसके बाद जमा करने की अंतिम तिथि बारह बारह दो हज़ार बाईस है। ठीक है, तो आज से आप फॉर्म भर सकते हो। इसमें क्या क्या है, शैक्षणिक और अन्य पात्रता, इसमें क्या क्या है, बारहवीं पास होना चाहिए, किस सब्जेक्ट से होना चाहिए, जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान और भौतिक विज्ञान। ठीक है, ट्वेल्थ पास होना चाहिए, एक तो ये शर्त है इनकी। दूसरी शर्त ये है, बारहवीं पास तो सब होंगे लेकिन दूसरी शर्त आपके पास नहीं है। तो जिनके पास मध्य प्रदेश सरकार द्वारा संचालित सहायक नर्सिंग मिडवाइफ परीक्षण केंद्र से महिला बहुउद्देशीय कार्यकर्ता सहायक नर्सिंग मिडवाइफ का दो वर्ष का परीक्षण पाठ्यक्रम उत्तीर्ण होना चाहिए, दो साल का डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है, वो फॉर्म डाल सकते हैं। तीसरा, मध्य प्रदेश नर्सिंग रजिस्ट्रेट काउंसलिंग का वैध पंजीयन होना चाहिए।
वो फॉर्म डाल सकते हैं। तीस चौथा, आवेदन के समय अभ्यर्थियों को निम्नलिखित स्वप्रमाणित दस्तावेज को अपलोड करना होगा, जिसके बिना आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। क्या क्या चाहिए इनको? हाई हाई स्कूल सर्टिफिकेट की अंक सूची चाहिएगी, हायर सेकेंडरी बारहवीं की अंक सूची जी है ना। उसके बाद मध्य प्रदेश सरकार द्वारा नर्सिंग मिडवाइफ का अंक सूची, नर्सिंग रजिस्ट्रेशन काउंसलिंग का पंजीयन, उपरोक्त दस्तावेज में आगे पीछे के पन्नों में भी जानकारी अंकित हो उसे भी अपलोड करना अनिवार्य है। मध्य प्रदेश का मूल निवासी, सक्षम अधिकारी द्वारा जारी वैध जाति प्रमाण पत्र, सामान्य प्रशासन विभाग का परिपत्र। उसके बाद दस्तावेज पास करने की अंतिम तिथि तक होना चाहिए। आवेदन करने की अंतिम तिथि समाप्त होने के उपरांत किसी भी दस्तावेज को स्वीकार नहीं किया जाएगा। ये अभी आज 16 तारीख से फॉर्म स्टार्ट हुए हैं और ये इसकी लास्ट डेट से पहले 12 तारीख से पहले आपको ये सारे ऑनलाइन फॉर्म जो भरे जाएंगे उस पर ये सभी आपको अपलोड करना है। योग्यता, पंजीकरण की गणना के लिए संदर्भ तिथि एक एक दो हज़ार तेईस को आयु सीमा 21 से 43 वर्ष होनी चाहिए। 21 वर्ष से 43 वर्ष की आपकी आयु सीमा होनी चाहिए। अधिकतम आयु सीमा के संबंध में सामान्य प्रशासन विभाग ये देखते हैं पाँच परसेंट की छूट दी जाएगी। इनको अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग वालों को पाँच पाँच परसेंट की छूट मिल जाएगी पाँच वर्ष की। स्पष्टीकरण तो यही है। वेतन, वेतन इसमें मिलेगा बारह हज़ार रुपये वेतन दिया जाएगा प्रतिमाह, एक महीने के बारह हज़ार रुपये मिलेंगे, ये लिखा हुआ है। चयन के बाद उम्मीदवार को संविदा महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता ए एन एम के रूप में काम करने के लिए नियुक्त किया जाएगा और हर महीने बारह हज़ार रुपये मिलेंगे। आरक्षण नियम मध्य प्रदेश राज्य आरक्षण नीति और आयु छूट में लागू की जाएगी। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ा वर्ग, ई डब्ल्यू एस, विकलांग व्यक्ति और आयु में छूट केवल मध्य प्रदेश के उम्मीदवारों को, उम्मीदवार पर जो मध्य प्रदेश का मूल निवासी है उसी के ऊपर ये छूट लागू होगी। एक मिनट, ठीक है। केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासी आवेदन का पात्र होगा। हाँ, जिसके पास मध्य प्रदेश का मूल निवासी है वही ये फॉर्म भर सकता है। आवेदन प्रक्रिया ये लिखा हुआ है, ठीक है। इसके बाद हम्म, और देख लेते हैं ना और क्या क्या है इसमें जो खास खास है। हाँ, लिखा हुआ है संविदा महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता ए एन एम के चयन के लिए Strategic Alliance Management Service Private Limited SAMS द्वारा एम सी क्यूज आधारित ऑनलाइन परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। विभाग द्वारा अंतिम रूप प्रदान किए गए पाठ्यक्रम के आधार पर Strategic Alliance Management Services C B T आधारित ऑनलाइन परीक्षा आयोजित की जाएगी। परीक्षा का जो केंद्र है वो कहाँ कहाँ परीक्षा होगी इनकी, ये फॉर्म भरेंगे इनकी परीक्षा भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, रीवा, उज्जैन, सागर ये हैं। उम्मीदवारों की संख्या के आधार पर परीक्षा केंद्र शहरों की और क्या है, प्राथमिक केंद्र की कुल संख्या की उपलब्धता, ये भी सही है। प्राथमिक एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड कब डाउनलोड होंगे? एडमिट कार्ड एम इसकी वेबसाइट पर और सात दिन पहले डाउनलोड किया जाएगा। परीक्षा तिथि की घोषणा की अधिकृत वेबसाइट पर होगी। इसकी जो घोषणा होगी वो एडमिट कार्ड सात दिन पहले डाउनलोड होगा और इस वेबसाइट पर आप देखते रहना। हाँ, परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र में चार उत्तर के विकल्प के साथ सौ एम सी क्यूज रहेंगे। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा। इसमें नेगेटिव मार्केटिंग नहीं है, अंक नहीं होगा। चयन के लिए ऑनलाइन लिखित परीक्षा में प्राप्त उम्मीदवारों के अंकों को मेरिट रैंक उत्पन्न करने का विचार किया जाएगा, जिसके आधार पर उम्मीदवारों का चयन होगा। ऑनलाइन लिखित टेस्ट परीक्षा में न्यूनतम उत्तीर्ण अंक इस प्रकार होंगे: चालीस प्रतिशत यू आर, छत्तीस प्रतिशत ई डब्ल्यू एस, पैंतीस प्रतिशत ओ बी एस एंड तीस प्रतिशत S C S T. Merit rank का परिणाम और उम्मीदवार का चयन इस पर और राज्य आरक्षण नीति के आधार पर होगा। ठीक है, चलिए अगला क्या लिखा हुआ है। आयु में बड़े उम्मीदवारों को वरीयता दी जाएगी। एक ही जाति, ये हटाओ, ये भी कुछ भी नहीं, ये भी नहीं। कोविड उन्नीस के अंतर्गत आगामी से कार्य करने वाले सहित मालिक जिसमें न्यूनतम अवधि एटी नाइन दिवस कार्य किया उसे। हाँ, एक और ये कोविड उन्नीस के अंतर्गत, कोरोना के अंतर्गत आकस्मिक रूप से कार्य करने वाले संविदा महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता जिसने न्यूनतम अवधि नब्बे दिन तक कार्य किया हो, उसे संविदा महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता ए एन एम की भर्ती प्रक्रिया में दस प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा। ठीक है, चलिए लिखित परीक्षा या साक्षरता में किसी का सहयोग प्राप्त किया जाएगा, ये देखते हैं। स्थान और देखते हैं, दस्तावेज भी आ गया, मैंने आपको दस्तावेज भी बता दिया, निर्देश और ये सब दस्तावेज आपको लगाने हैं। और क्या क्या है एक मिनट देख लेते हैं। कार्य दायित्व, तो ये सब कार्य करने पड़ेंगे आपको, ये एक दायित्व रहेगा आपको। ग्राम स्वास्थ्य और पोषण दिवस पर गर्भवती महिलाओं की संपूर्ण जांच, S P D card, R C H portal, ये क्या है, कार्य का दायित्व, ये सब आपको दायित्व, ये सब काम करने पड़ेंगे भैया। पूरी पीडीएफ पढ़ लेना, इसमें जो खास खास है वो मैं बता देता हूँ। इसमें जो सौ नंबर का पेपर होगा ना, वो इन्हीं इन्हीं के ऊपर पूछा जाएगा। महिलाओं के, गर्भवती महिलाओं के ऊपर, पोषण के ऊपर, सर्दी जुकाम है ना, इसी के ऊपर, इसी के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्योंकि उन्होंने ये नहीं है कि जीके science. और देख लेते ना अगर कोई लाभार्थी लेवल वन उप स्वास्थ्य केंद्र कार्यकर्ता न्यूनतम तीन प्रतिमाह प्रोटोकॉल के अनुसार हीमोग्लोबिन के ऊपर ये यहाँ है, मैं बता रहा हूँ ना, एक पूरी डिलीवरी पार्ट्स पर कार्यरत मेंटेन के पदस्थ एन एम।
स्क्रीन दस्तावेज, हाँ देखो ये आपके जो, हाँ आपके जो सौ नंबर का पेपर होगा ना, ये इसी के ऊपर पूछा जाएगा। गर्भवती महिलाओं के ऊपर हीमोग्लोबिन कितना होना चाहिए, ये सभी कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा, नॉर्मल क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। ये science और जीके नहीं आएगा आपका, जो जो anm में आता है ना, ये नहीं आएगा। ये आपको सौ नंबर का एक पेपर होगा जिसमें आपको पूरा आपके इनके ऊपर पूछा जाएगा, गर्भवती महिलाओं के ऊपर, है ना। ये हीमोग्लोबिन कैसे क्या करना, कौन सा दिवस कब मनाया जाता है, कौन सी गोलियां, ये बहुत सारी जो चीज़ें हैं, ये स्वास्थ्य से परीक्षण संबंधित ये सब क्वेश्चन आपके सौ नंबर के पूछे जाएंगे, ठीक है। चलिए, तो ये मैंने आपको पूरा वीडियो बता दिया। हाँ, अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसको कैसे डाउनलोड करना है, ठीक है। आप इसको यहाँ पर इस वेबसाइट पर जाना, ये W W W dot S M dot इस पर जैसे क्लिक करोगे ये यहाँ पर ओपन हो जाएगा। देख लेते हैं ना, एक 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 चीज़ बता देता हूँ। यहाँ से आप ओपन कर लेना। यहाँ पर ओपन करने के बाद फिर ये आपको इस पर क्लिक करना, ये लिखा हुआ है बारह सौ पोस्ट, इस पर आप क्लिक कर लेना। ये यहाँ पर आप क्लिक करोगे, जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो ये यहाँ पर आ जाएगा रूल बुक। देखो ये रूल बुक आ जाएगा, ये इसमें आपको इस रूल बुक पे क्लिक कर देना। इस रूल बुक पे क्लिक करने के बाद ये आपकी ये पीडीएफ ओपन हो जाएगी। ये चौदह, ये चौदह नंबर, ये चौदह पेज हो गई ओपन, ठीक है। चलिए इसके बाद आपको ऑनलाइन फॉर्म भी बता देता हूँ, एक मिनट। ये यहाँ से आपको अप्लाई, अप्लाई पे क्लिक करोगे, ये यहाँ पर अप्लाई पे क्लिक करोगे, ये यहाँ पर अप्लाई पे क्लिक करने के बाद ये यहाँ पर अप्लाई नाउ, ये यहाँ पर अप्लाई नाउ पे क्लिक करना, ये यहाँ पर अप्लाई नाउ पे क्लिक करना, और फिर आप यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर और आप कुछ भी पासवर्ड नहीं याद हो तो यहाँ पर आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करके यहाँ पर आपका नाम और पासवर्ड बना देना। पासवर्ड याद नहीं हो तो आपको क्या करना, आपको फॉरगेट कर देना, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपसे फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। तो आज से स्टार्ट हो गए हैं ये फॉर्म, है ना, सोलह तारीख से। तो अब क्या क्या है, जिन्होंने ट्वेल्थ पास करी है और जिनके पास दो साल का ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट है वही इस फॉर्म को भर सकते हैं। एज है इक्कीस साल से, सौ नंबर का पेपर होगा, सात दिन पहले एग्ज़ाम डेट पता चल जाएगी। और कोई भी पूछना है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।